सो, आज की वीडियो में हम ये infinite scroll बनाने वाले हैं और इसमें हम कोई लाइब्रेरी यूज़ करने वाले नहीं हैं, हम डायरेक्टली प्योर जावास्क्रिप्ट से करने वाले हैं। सो बेसिकली अगर मैं यहाँ पर मैंने नंबर ऑफ़ आइटम्स ऐड किए हैं तो आप मैंने यहाँ पर देखा आपने इनका आइटम नंबर डाल रखा है। सो, अगर मैं स्क्रॉल करता हूँ तो ये इन्फिनिटली काम करेगा। देखिए ये वन वापस आ गया। सो, मैं स्क्रॉल करता रहूँगा, वो कंटिन्यूसली आता रहेगा। सिमिलरली ये बैकवर्ड में भी काम करेगा। तो अगर आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो ये ऊपर की तरफ भी स्क्रॉल होता रहेगा। सो, इस तरह आप इनफाइनाइट अपना कोई भी मेनू बना सकते हैं बेसिकली। सो हम देखते हैं इसको हम कैसे बना सकते हैं। हम मेनली अपनी फंक्शनैलिटी पे फोकस करेंगे, सीएसएस पे नहीं। फिर भी हम गो थ्रू करते क्या किया हमने। बेसिकली हमने यहाँ पर एक लिस्ट बना रखी है 14 आइटम्स की और बस उसको यहाँ पर हम मैप कर रहे हैं। सो, इसका हम आउटपुट देखेंगे तो कुछ ऐसा दिखेगा। सो, ये है वो 14 आइटम्स और मैं उन पे हवर कर रहा हूँ तो ये ऐसा कलर दिख रहा है। और ये मैं स्क्रॉल करूँगा तो 14 के बाद वो रुक जाएगा। अब हमें इसे इन्फाइनाइट बनाना है, सो वो हमारा टास्क है। सो हम स्टार्ट करते हैं उसको कैसे इन्फाइनाइट बना सकते हैं। सो, सबसे पहले हम अपना यूज इफेक्ट इंपोर्ट करेंगे और उसे यहाँ पर ऐसे यूज़ करेंगे। फिर नेक्स्ट चीज़ जो हमें चाहिए वो है कि हमें कुछ वेरिएबल्स बनाने पड़ेंगे। सो, सबसे पहले हमें जो चाहिए वो है स्क्रॉल हाइट। सो हम लिख सकते हैं लेट scroll हाइट। सेकेंड जो चाहिए हमें स्क्रॉल पोजीशन। सो हम एक उसी लाइन में लिख रहे लिखते जा रहे हैं स्क्रॉल पोजीशन। फिर क्लोन हाइट कि जो भी हम क्लोन बनाने वाले हैं, हम क्योंकि क्लोन हम जावास्क्रिप्ट के थ्रू बनाएंगे इसलिए हमें क्लोन भी चाहिए। और फिर हम लिखेंगे disable scroll equals to false और हमने जो क्लोन का एरे, तो ये हमारे पांच वेरिएबल हैं। फिर जो नेक्स्ट चीज जो हमें चाहिए कि हमें हमारा कॉन्टेक्स्ट चाहिए। तो कॉन्टेक्स्ट हमारे केस में क्या है कि हमारा जो लूप है। सो, हमारे केस में हमारा मेन जो लूप है जिसमें होने वाला है वो है हमारा ये मेन कंटेनर जिसमें हमने लूप करके क्लास लिख रखी है। सो, हम पहले अपनी लूप क्लास को फेच करते हैं जिसको हम लिखेंगे कॉन्टेक्स्ट के अंदर। सो, हमने अपनी लूप क्लास ले ली। नेक्स्ट चीज है कि हमें अपने सारे जितने भी आइटम्स हैं लिस्ट के वो फेच करने हैं। तो हम लिखेंगे कुछ ऐसा। सो, हम क्या कर रहे हैं, क्वेरी सेलेक्टर ऑल, जितने भी लूप आइटम्स हैं, हमारे लूप आइटम्स क्या है, हर एक सिंगल आइटम। सो ये हमारा हो गया loop item. So loop item हम फेच कर लेंगे तो हमें सारे जितने भी सिंगल आइटम्स हैं या जितने भी नेम्स हैं, बेसिकली ये सारे नेम्स हमें मिलेंगे यहाँ पर। और जैसे ये मिलेगा हम क्या करेंगे, इसको लूप करेंगे। तो लूप कैसे करेंगे, सो हम इसको लूप करेंगे कुछ ऐसे, एरे डॉट फ्रॉम किसके लूप कर रहे हैं, आइटम को, तो सिंगल आइटम मिलेगा। और अब हम क्या करेंगे, इनका क्लोन बनाएंगे। तो क्लोन के लिए हम क्या करते हैं, const clone equals to item, जो ये सिंगल आइटम है, dot clone node true. True इसलिए कि हर एक उसके इंटरनल चाइल्ड भी हमें क्लोन करने हैं। तो हमने क्लोन कर लिया। अब क्या करेंगे कि जो हमारा मेन रैपर है, तो हमारा मेन रैपर क्या है इसमें कॉन्टेक्स्ट, उसी में अपेंड कर देंगे। तो जैसे इसमें हमारे 14 एलिमेंट है, नेक्स्ट आइटम जैसी लूप हुआ वो 15 पे आएगा, 16, 17 एंड सो ऑन। सो हम इसको डबल कर रहे हैं तो 14, 14, 28, तो हमारे टोटल 28 आइटम हो जाएंगे। तो जैसे ही हम इसमें अपेंड कर देंगे तो ये आइटम ऐड होंगे, बट हमें क्या करना है कि इस क्लोन को फेच भी करना है। तो हम क्या करेंगे, इन सभी क्लोन को एक नया क्लास नेम दे देंगे जिससे वो यूनिक हो जाएंगे। तो क्लोन क्लोन आइटम करके हम उसका क्लास नेम ऐड कर रहे हैं ताकि हमें पता चले कि हमने क्या क्लोन ऐड किया है। तो ये हम हमने क्लोन ऐड कर दिया है। अब हमें क्या करना है, तो इसको अगर हम सेव करते हैं, सो अगर आप ध्यान देंगे कि हमने जैसे ही वहां तक क्लोन करके उसी में अपेंड किया तो 14 के बदले अब 28 हो गया। तो अगर मैं स्क्रॉल कर रहा हूं तो आप देख रहे हैं 14 आइटम यहाँ खत्म हुआ, लेकिन वापस यहाँ से 1 स्टार्ट हो रहा है और वो नेक्स्ट 14 तक जा रहा है। तो अब हमारे पास 28 आइटम्स हो गए। नेक्स्ट चीज है कि हमें कुछ फंक्शंस बनाने हैं। तो ये फंक्शन अब बाहर भी बना सकते हैं, पर हम अंदर इसलिए बना रहे हैं क्योंकि हमारे पास ये ऑलरेडी कॉन्टेक्स्ट यहाँ पर है, वरना हमें स्टेट में स्टोर करना पड़ेगा, तो हम वो नहीं चाहते। बेसिकली हम इसके अंदर ही बना रहे हैं। सो हम लिखेंगे, क्या हमें करना है कि हमें पोजीशन पता करना है कि हमारा करंट स्क्रॉल किधर है। तो ये हमारा फंक्शन है गेट scroll पोजीशन, और जो कि रिटर्न करेगा कुछ ये कॉन्टेक्स्ट का पेज वाई ऑफसेट या फिर स्क्रॉल टॉप, दोनों में से कोई भी, माइनस क्लाइंट टॉप। अब ये जो भी वैल्यू रिटर्न करेगा हम इसको बाद में यूज करेंगे। सो हमारा एक ये फंक्शन हो गया। नेक्स्ट फंक्शन जो है कि हमें स्क्रॉल का पोजीशन सेट करना है, तो उसके लिए काफी सिंपल है। एक फंक्शन है सेट करके जो वैल्यू पोजीशन लेता है और वो क्या करता है, हमारे कॉन्टेक्स्ट का स्क्रॉल है उसको स्क्रॉल टॉप को पोजीशन सेट कर देते हैं। तो ये हमारा सेट पोजीशन हो गया। अब हम ये क्यों कर रहे हैं कि जब भी आप आइटम को स्क्रॉल करते हैं, राइट, तो जैसे ही आप एंड पे पहुंचेंगे हमारा स्क्रॉल डायरेक्टली टॉप पे वापस चला जाना चाहिए। तो इस तरह हम फेक करते हैं कि हमारा स्क्रॉल बार कंटिन्यूसली इनफाइनाइट में जा रहा है, बट बेसिकली हम क्या कर रहे हैं कि जैसे ही एंड में गया हम उसको टॉप पे वापस ये कर देते हैं, मूव कर देते हैं, तो वो ऐसा लगता है कि वो इनफाइनाइटली जा रहा है। सो ये हो गया हमारा सेट। नेक्स्ट फंक्शन जो है वो है हमारे जो हमने क्लोन्स बनाए थे, राइट, तो उन क्लोन्स की हाइट कितनी है, उसके लिए हमें पहला एक और नया फंक्शन है वो है क्लोन हाइट। पहला हम क्या करेंगे कि एक क्लोन हाइट करके वेरिएबल जो हमने ऊपर डिक्लेयर किए थे उसका वैल्यू जीरो सेट करेंगे, राइट। नेक्स्ट चीज है कि हमारे हमने जो एरे बनाया उसको लूप करेंगे। अभी हमने उसमें कुछ कोई भी क्लोन्स ऐड नहीं किए, राइट, वो हम लास्ट में एक सिंगल लाइन से ऐड कर देंगे कि उसमें डायरेक्टली पुश हो जाए। तो हम उसको कैसे करेंगे, हमेशा की तरह हम लिखेंगे एरे फ्रॉम किसके लिए, क्लोन के लिए। तो हमें सिंगल क्लोन मिलेगा और सिंगल क्लोन में हम क्या करेंगे, क्लोन की जो भी हाइट है, राइट, जो भी हम अभी यहाँ पर जीरो है तो जीरो प्लस क्लोन का ऑफसेट हाइट, तो जो एक्स्ट्रा हमने पैडिंग वैडिंग ऐड की है वो सब के लिए वो इसमें ऐड होके मिलना चाहिए हमें। हमें सिर्फ एग्जैक्ट टेक्स्ट की वैल्यू नहीं चाहिए या जो क्लोन की वैल्यू नहीं चाहिए, हमने जो एक्स्ट्रा भी ऐड किया वो भी चाहिए। ये हो गया। और रिटर्न लास्ट में ये फंक्शन हमें क्या कर देगा, रिटर्न कर देगा हमारी क्लोन हाइट। तो ये हो गया फंक्शन क्लोन हाइट के लिए। नेक्स्ट चीज जो हमें चाहिए वो है कि रिकैलकुलेशन। सो रिकैलकुलेशन क्या करता है कि जब भी आप विंडो का साइज डिक्रीज या इंक्रीज करते हैं तो हम इस फंक्शन को कॉल करके हर बार स्क्रॉल बार को रीसेट करके टॉप पे ले जा सकते हैं। सो, इसके लिए हम लिखते हैं कॉन्स्ट, ये हमारा फंक्शन है, और हम अपने तीन फंक्शन जो हमने अभी जस्ट बनाए थे उनको कॉल करके वैल्यू असाइन कर रहे हैं यहाँ पर। तो गेट स्क्रॉल, हम स्क्रॉल की पोजीशन ला रहे हैं, फिर स्क्रॉल हाइट में हम कॉन्टेक्स्ट की टोटल स्क्रॉल हाइट ले रहे हैं, और क्लोन हाइट में हम यहाँ पर क्लोन हाइट ले रहे हैं, राइट। और हम यहाँ पर सेट स्टेट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि सारे वेरिएबल इसी यूज स्टेट के अंदर है, वो ऑटोमेटिकली ओवरराइट हो जाएंगे। तो हम चेक करेंगे अगर स्क्रॉल पोजीशन की value less than equals to zero है तो हम उसको रीसेट कर देंगे स्टार्ट से एक पिक्सल नीचे। और ये जीरो कब होता है? जब एकदम आप टॉप पे होते हो, तो रीसेट इक्वल्स टू वन। तो ये सेट स्क्रॉल पोजीशन आपको याद है कहाँ पर है? यहाँ पर। क्या कर रहे हैं हम? कॉन्टेक्स्ट का पोजीशन सेट कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, एक पिक्सल ऊपर से नीचे आ जाना चाहिए। तो ये हो गया हमारा रिकैलकुलेशन। अब ये हो गया। अभी स्टार्ट करते हैं हमारा मेन चीज। सो सबसे पहले हमें क्या करना है कि जितने भी क्लोन बनाए थे उन क्लोन्स को अपने वेरिएबल में पुट कर देते हैं। तो हमने क्लोन्स करके एक एरे बनाया था, उसमें हम सारे क्लोन्स आइटम को पुश कर रहे हैं और एक बार रिकैलकुलेट करके वैल्यू को कॉल कर रहे हैं। सो हमारा जो स्क्रॉलर है वो किस पे है? हमारे कॉन्टेक्स्ट आइटम। हमने जो कॉन्टेक्स्ट करके वेरिएबल बनाया था यहाँ पर, जो हमारा लूप है उस पर कॉन्टेक्स्ट करके नाम दिया है, तो उस पर हम क्या करेंगे, इवेंट लिसनर ऐड करेंगे। सो ये रहा हमारा इवेंट लिसनर और ये इसमें फंक्शन, और इस, इसमें हम एक फंक्शन कॉल करेंगे जो कि है and request animation frame window का, जो हर एक फ्रेम पे कॉल होता है। तो हम स्क्रॉल करेंगे तो हर हर फ्रेम पे कॉल करेंगे किसको, स्क्रॉल अपडेट करके फंक्शन जो अब तक हमने नहीं बनाया, तो हम उसको बनाते हैं कुछ यहाँ पर। तो यहाँ पर हम कॉल करें, इसको हम डिफाइन करते हैं, बट यहाँ पर ये हो गया। सिमिलरली जब हम रिसाइज करेंगे विंडो को तो हमें रिसाइज पे कॉल करना है किसको, रिकैलकुलेशन को, जो हमने अभी जस्ट डिफाइन किया था यहाँ पर, राइट। ताकि वो रीसेट होगा, क्या करना चाहिए, स्टार्टिंग में भेज देना चाहिए हमारे स्क्रॉल बार को जब भी हम अपना विंडो रिसाइज कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हमें इवेंट ऐड किए हैं तो रिटर्न में हम रिमूव कर सकते हैं, राइट। सो डायरेक्टली मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, बेसिकली हम सेम ही रिमूव कर रहे हैं। सेव किया। सो हम स्टार्ट करते हैं हमारा स्क्रॉल अपडेट लिखना। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हम चेक करेंगे कि हमने अपने स्क्रॉल बार को डिसेबल किया है कि नहीं। सो, हमारे केस में बाय डिफॉल्ट फॉल्स है, हमने डिसेबल नहीं किया है, तो हम अंदर आएंगे और हम चेक करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, स्क्रॉल पोजीशन। तो हमारा स्क्रॉल पोजीशन कैसे लेते हैं, जो हमने फंक्शन बनाया था गेट स्क्रॉल से। फिर हम लिखेंगे एक इफ स्टेटमेंट जिसमें हम चेक करेंगे कुछ ये। अब हम देखते हैं ये क्या है कि हम क्या कर रहे हैं, हम क्यों कर रहे हैं ऐसा, कि हम कर रहे हैं, हम यहाँ कर रहे हैं कि clone height plus scroll position greater than scroll height है क्या। सो, इसको एक्सप्लेन करते हैं। सपोज हमारा ओरिजिनल जो है वो है हंड्रेड, उसकी हाइट है, प्लस जो हमने इसका क्लोन बनाया था तो क्लोन की हाइट भी हंड्रेड रहेगी, इक्वल्स टू करेंगे तो ये हो जाएगी 200। तो 200 हमारी क्या है, ये स्क्रॉल हाइट है, राइट। सो ये हमारी स्क्रॉल हाइट है। अब हम क्या चेक कर रहे हैं यहाँ पर कि क्लोन हाइट और स्क्रॉल का करंट पोजीशन। तो सपोज हमारा स्क्रॉल ये फर्स्ट पार्ट में हाफ में, राइट, सो उसकी वैल्यू 50 रहेगी। तो हम चेक कर रहे हैं कि क्लोन हाइट जो कि 100 है plus 50, 100 plus 50 150, greater than scroll height है क्या? नहीं है। नहीं है तो हम एल स्टेटमेंट में जाएंगे, राइट। बट अगर है, और ये ट्रू कब होगा, जब हम हमारा स्क्रॉल बार सेंटर को क्रॉस कर देगा। तो सेंटर में रहा तो उसकी हाइट क्या हो जाएगी, स्क्रॉल पोजीशन करंट पोजीशन क्या हो जाएगा, 100, 100 प्लस 100 200, मैच कर रहा है तो इसमें आएंगे, राइट। सो इसमें आएंगे तो हम क्या करने वाले हैं, जब इसमें आएंगे तो हम क-, करेंगे कि जैसे ही आपने सेंटर को क्रॉस कर दिया, हम क्या करेंगे, अपने स्क्रॉल बार को रीसेट करके टॉप पे ला देंगे। तो हम बेसिकली हमने स्क्रॉल बार को रीसेट कर रहे हैं जिससे हम इनफाइनाइट स्क्रॉल बना रहे हैं, राइट। तो सिमिलरली अगर आपका स्क्रॉल बार यहाँ पर आ गया तो ऑब्वियसली आपने स्क्रॉल बार यहाँ पर आ गया तो ये हो गया हमारा 100, ये 50, तो हमारा स्क्रॉल पोजीशन क्या है 150, ये है 100 तो 250 हो गया। ये 250 है, ऑब्वियसली इससे बड़ा है, इससे बड़ा है तो हम क्या कर रहे हैं, अपने जो स्क्रॉल बार है उसको रीसेट करके टॉप पे ला देंगे। तो वही हम यहाँ पर कर रहे हैं। तो टॉप पे लाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले चेक करेंगे कि हमारे पास क्लोन की हाइट है कि नहीं। अगर है तो हम क्या करेंगे कि अपने स्क्रॉल बार को टॉप पे एक पिक्सल ऊपर से एक पिक्सल लेके आएंगे। तो हमने अपने स्क्रॉल बार की पोजीशन सेट कर दी। नेक्स्ट क्या है कि जैसे हमने इसको सेट किया, हमें क्या करना है कि हमें जो अपना स्क्रॉल बार है वो डिसेबल करना है, ताकि वो, ताकि इस डिसेबल जब ये ट्रू रहेगा तो हम सेट टाइम आउट में जाएंगे ताकि हमें वो ग्लिच ना दिखे। फिर क्या करेंगे कि हम इसमें एल स्टेटमेंट लिखेंगे, चेक करेंगे कि अगर स्क्रॉल बार की current position less than equals to zero है क्या। जैसे ही आप टॉप पे जाते हो, अगर आप इन, इनवर्स में स्क्रॉल करते हो या अपवर्ड स्क्रॉल करते हो तो वैल्यू जीरो हो जाएगी, राइट। एकदम टॉप पे गए तो जीरो हो जाएगी। अगर जीरो होगी तो हम यहाँ पर आएंगे और बोलेंगे कि अरे हम टॉप पहुंच गए, तो हमें क्या करना है, यहाँ पर स्विच करना है सेंटर में, है ना। तो हमें सेंटर कैसे निकालेंगे, हमारी टोटल हाइट क्या थी एग्जाम्पल के हिसाब से 200, 200 में से हाफ आना है हमें, कितना आना है, तो हम क्लोन की हाइट माइनस कर देंगे। सो हम यहाँ पर करेंगे करंट जो हम सेट करेंगे स्क्रॉल का पोजीशन क्या, स्क्रॉल का हाइट माइनस ये हाइट, ताकि वो सेंटर में जंप कर दे। तो ये अपवर्ड में भी infinite scroll होगा। और हम क्या करेंगे again disable scroll equals to true, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि इस डिसेबल स्क्रॉल के लिए जो हम ट्रू कर रहे हैं इसको यूज भी करना पड़ेगा, तो हम उसके लिए क्या करेंगे, अपना सेट टाइम आउट यूज करेंगे। तो हम चेक करेंगे, हम चेक करेंगे कि इफ हमारा डिसेबल स्क्रॉल ट्रू है क्या। अगर ट्रू है तो हम क्या करेंगे, टाइम आउट लेंगे और फॉल्स कर देंगे। 40 मिली सेकेंड का टाइम आउट लेंगे और डिसेबल स्क्रॉल को फॉल्स कर देंगे और इसको सेव करते हैं। सेव किया और हम देखते हैं इसका आउटपुट क्या है। सो हम चेक करते हैं हमारा ये इनफाइनाइट जा रहा है क्या। सो हम स्क्रॉल कर रहे हैं, इनफाइनाइट तो डाउनवर्ड में जा रहा है, और सिमिलरली हम ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे इनफाइनाइट जा रहा है क्या, हाँ ऊपर भी इनफाइनाइट जा रहा है।
हमारा स्क्रॉल बार इसलिए नहीं दिख रहा है क्योंकि हमने सी एस एस में उसको डिसेबल करके रखा है। तो इनेबल करके देखते हैं हमारा फंक्शन काम कैसे करता है। हम नीचे जाएंगे और हमने यहाँ पर कहीं नो स्क्रॉल करके यहाँ पर लिख रखा है, इसको निकालते हैं, सेव करते हैं और आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारा स्क्रॉल बार है, राइट। सो हम पेज को रिफ्रेश करते हैं। सो आप देख रहे हैं जैसे हम टॉप में हैं, ठीक है। तो जैसे मैं स्क्रॉल करूँगा, जैसे ही वो सेंटर से क्रॉस होगा, जैसे वो नेक्स्ट वाले को क्रॉस करेगा, वो हमेशा टॉप पे स्विच हो जाएगा। देखिए जैसे मैं स्क्रॉल किया, जैसे ही वो सेंटर को क्रॉस किया, उसने ऑलरेडी वो स्विच रहा है, इसलिए हमें इनफाइनाइट मिल रहा है। सिमिलरली मैं ऊपर की तरफ स्क्रॉल करूंगा तो वो total height minus clone height में स्विच हो रहा है। तो इस तरह हम इनफाइनाइट अचीव कर पा रहे हैं। सो मैं इसका कोड डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वो लिंक एक स्पेसिफिक ब्रांच का है जिसमें आप पेजेस के अंदर infinite scroll dot J S X करके पेज है, आप उसको यूज़ करके अपना खुद ट्राई कर सकते हैं। और सारा का सारा कोड एक ही फाइल के अंदर है ताकि आपको इजी पड़े इसे यूज़ करने में, वरना मैं ऑब्वियसली हर एक मेनू को एक कंपोनेंट के अंदर ऐड कर सकता था, बट मैंने वो अवॉइड किया है। सारे के सारे कोड इसी फाइल के अंदर है ताकि आपको कोई इशू ना हो।